हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग, तो अपना जेनेटिक्स का चल रहा था, डीने, उसके बारे में पूरा डीटिल में बताया था हमने, ठीक है ना, अब आज का टोपिक होगा, प्रोपर्टिज ओफ जेनेटिक मैंटरिएल, जेनेटिक मैंटरियल की क्या प्रोपर्टि होन है ठिक है तो पहले क्या होगा हम हेडिंग लिखेंगे प्रोपार्टीज गेटीक मेड्रियल इस प्रोपार्टीज प्रोपर्टिज ऑफ जेनेटिक मेटरील क्या प्रोपर्टी होना चाहिए भाई जेनेटिक मेटरील की प्रोपर्टी क्या होना चाहिए ठेका तो पहले देखो पहले इसमें यह बताये जाएगा कि A, H, C और M, चेज इन होने जो अपना experiment किया था transduction experiment उससे ते बिलकुल undoubtfully एकदम clear कर दिया कि in comparison to protein DNA is actual the genetic material ठीक है DNA actual genetic material है समरे हो तो यहाँ पर क्या लिखेंगे ARC and M. Martha Chaiz take proven undoubtfully that DNA is the genetic material, genetic material, ठीक है, एन कॉम्परीजिन तो, किसके कॉम्परीजिन में, प्रोटीन, प्रोटीन के कॉम्परीजिन में, सरह, DNA is the best genetic material, इन कॉम्परीजिन तो, प्रोटीन और DNA के बारे में, बहुत छिड़ा हुआता लोगों के बीच में, ये डिवेट्स हो रहे थे, तो ये बिलकुल अनडाउटफुली क्या किया, पूरा क्लियर कर दिया, नहीं, अब देखो, मामला कहां फसा, मामला फसा कि अब RNA के कुछ ऐसे वाइरस के डिस्कवरी हो गई, जिसमें RNA genetic material जैसा काम कर रहा था, तो फिर से एक बाट डाउट आया, कि अब बताओ भई, DNA की RNA अब किसको मानेंगे, ठीक है, तो देख लो, क्या हो जाएगा, कि हावेवर, लिखेंगे क्या, हावेवर, सम वाइरसेस, सम वाइरसेस, जैसे कि TME, तो भैको मोजाइक वाइरस, पहले बताओ था आपको, और एक QB bacterial phase होता है, क्या होता है, QB bacterial phase, QB bacterial phase, PHA, QB bacterial phase, इसमें जो होता है, इन सम वाइरसेस, आर अनय, यह आर अनय जो होता है, आर अनय एक्स एज, जैनेटिक इनका जेनेटिक मेटरियल जो होता है वो आरेने होता है अब देखलो अब एक फिर नया डीबेटे स्टाट हुआ कि नजी तब तो लग रहा है कि आरेने को ही मनना पड़ेगा हमें इक्यूवाइलेंटली जेनेटिक मेटरियल समर्णखो अब क्या हुगा आगे का पॉइंट कि अब आगे का पॉइंट ही आया साइन्टिस्टों ने ऐसा एक एक एस्टेंडर्ड बनाया कि भाई जेनेटिक मेटरियल को हम जेनेटिक material का recognition कैसे देंगे उसको मनिता कैसे देंगे थिक तो उसको कुछ criteria follow करना चाहिए समरो हो वो क्या क्या criteria है तो पहले लिखेंगे क्या कि कि a molecule we have as genetic material genetic material should follow क्या आप करना चाहिए should follow genetic material should follow should follow the following criteria following criteria जो लिखने जा रहे है उसको follow करना चाहिए उसको क्या क्या follow करना चाहिए तो फास्ट पॉइंट पॉइंट क्या होगा फास्ट पॉइंट होगा बच्चों यह होगा फास्ट पॉइंट है फास्ट पॉइंट है कि जो genetic material होगा उसको duplication करना होगा अपना कॉपी खुद त्यार करने की उसमें capacity होनी चाहिए ठीक है जैसे मान लों कि यदि protein है protein को हम मानते हैं genetic material तो protein में capacity होना चाहिए कि वो अपना खुद से doubling कर ले क्यों कि genetic material अगले generation में तो जाता है तो अगले generation में भेजने के लिए वो double होगा तो अपने एक एक कोपी भेज होगे अगला generation में अब फिर जो अगला generation होगा ओभी double करेगा तो एक कोपी अपने अगला generation में भेजेगा पता रहे समझ में तो पहले उसको अपना कोपी मतला doubling करना पड़ेगा कोपी त्यार करने की capability होना चाहिए फस्ट क्राइटेरिया समरे हो तो फस्ट क्या हो जाएगा फस्ट इट सुड़ इट सुड़ है पर के पे बिलिटी ठीक है इट सुड़ है पर इप के बिलिटी तू क्या के बिलिटी टू में इट सो और कॉपी ओन कॉपी ठीक उस प्रोसेस को क्या बोलता है The process is known as replication. उसको क्या बोलते हैं? Rapplication. Rapplication. और इसी को बोलते हैं? और इसी क्या कहाते हैं? और इस पूरे line को क्या बोलते हैं? It should have capacity to make its replica. Its replica. ठीक है? रिप्लिका वाले समझते हो, जैसे माल लो, कि आप Jerox वाले दुकान पे गए, फोटो कोपी वाले दुकान पे गए, आप आपने कुछ मेट्रियल देगे, भाईया, इसका दो तीन कोपी तैयार करके देदो, तो हूब जैसे आप देते हैं, वो इसे ही दूसरा, तीसरा, जित इतना बोलोगे, 40-50 इतना बोलोगे, वो इसे ही कोपी तैयार करके देगा आपको, तो पहला जो में कोपी आप दिया और बाकी का बात में जो मिला है, उसमें कोई डिफरेंस या आपको नजर नहीं आएगा, तो उसी को बोलते हैं कि रिप्लिका तैयार करना, ठीक है, पहल अपने रिप्लिका बनाने का, ठीक है, चलो, सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट क्या होगा, आप देखो, इस पॉइंट में देखो जा रहा, अब आपके पास है क्या, प्रोटीन, क्या है, प्रोटीन है, आपके पास क्या हो गया, प्रोटीन हो गया, प्रोटीन है, प्रिप्लिका त्यार नहीं टयार नहीं कर सकता है ठीक है 58 करता है RS50- utility त्यार्न करता ना करता है तो इसमें भी capacity है, इसमें भी capacity है, तो यह तो लडाई से बाहर हो गया न, यह तो मैदान से out हो गया, यह protein जो भाई सहाब थे, यह तो out हो गया पहले point में, यह पहले point में fail कर गया, मतलब protein क्या लिखेंगे, protein fails, protein fails to follow, follow this statement, यह statement को follow करने में fail कर जाता है, because यह duplicate नहीं कर सकता, ठीक है, चलो, तो protein नहीं से खारिज होगा कि चलो, protein के बाद ख़तम कर दो, अब हमें select करना है DNA और RNA में से, selection बहुत ज़रूरी है, यह देखो, second point, second point क्या होना चाहिए? it should be a stable, इसको क्या होना चाहिए? it should be a stable, a stable होना चाहिए, ऐसा नहीं कि थोड़ा सा hit किया, बस, सब तूट फट गया, कोई chemical डाल दिया, सब ख़तम मामला, सब रहे हो, सब ही chemical से proof नहीं होंगे, लेकिन अधिकतर cases में क्या होना चाहिए? उसको stable होना चाहिए, सब रहे हो, तो आप देखों यहाँ पर, DNA जो होता है, अब बात करते हैं DNA और RNA की, यह DNA लिख लिया है, ठीक है? DNA, DNA में क्या देखते थे? जो heat kill bacteria था, यह जो, एस वेक्टरिया को, जो heat kill आपने क्या था, heat से kill किया था, heat killed है न, heat killed किया था, उसके सारे पार्ट मर गये, सारे पार्ट उसके मर गये थे, लेकिन DNA मरा था क्या? DNA denature हुआ था, सारे पार्ट denature हो गया, लेकिन DNA denature नहीं हुआ, इसका मतलब कि DNA intact रहा, क्योंकि DNA denature होता, तो वो R में घूस के, वो R में घूसा, अग घूसने के बाद फिर R को S में change कर दिया, तो ऐसा नहीं ने कर पाता, ऐसा वो नहीं कर पाता, समझे रहा हूँ? यह R को S में change किया, इसका मतलब क्या हुआ? यह जो R bacteria को S में change कर दिया, इसने R को S में change कर दिया, मतलब क्या हुआ? कि इसके protein part denature हो गया, RNA part decompose कर गया, समझे हो, खतम हो गया, लेकिन heat करने से DNA खतम नहीं हुआ, समझे हो, DNA अपने structure को maintain करके रखा, तो maintain करके रखा, तो R स S में conversion हो गया, इसका मतलब क्या हुआ? कि DNA जो हुआ, RNA के compression में ज्यादा stable है, और protein के compression में, समझे हो बात को? ठीक है? तो यह हुआ, तो यहां से क्या है? प्रूफ मिलता है, तो क्या लिखेंगे? From Griffith Experiment, From Griffith Experiment, ठीक है, या, इन ग्रिफिट एक्स्परिमेंट, DNA वाज, नोट दिस्ट्रोइड, नोट दिस्ट्रोइड, आफ्टर हीटिंग, हीट करने के बाग, DNA दिस्ट्रोइड नहीं हुआ, DNA दिस्ट्रोइड नहीं हुआ, हीट करने के बाद, इन ग्रिफिट एक्स्परिमेंट, DNA वाज नोट दिस्ट्रोइड, आफ्टर हीटिंग, हीटिंग करने के बाद, DNA दिस्ट्रोइड नहीं हुआ, अब देखलो, तरव बाद को, आर इडिस्ट्रोइड हो गया, और देखलो, DNA काओर प्रपटि क्या होती है, DNA का प्रपटि होती है, कि यदी आप DNA को हीट दिए, प्रिक, अब एक्स्ट्रा हीटिंग कर दोगे, अब एक्स्ट्रा हीटिंग करने तो भई बाथी अलग गए, अब आगी कहीं लग गया, ठीक है खोब तगड़ा एस्ट्रोंग हिट दे दिये जो लिमिट से पार हो गया तो DNA को यह थी थोड़ा से जाला एक्स्ट्रा हिट दोगे तो वो क्या कर जाएगा उसके जो यह जो एस्ट्रेंड है ओखुल जाते है एस्ट्रेंड उसका खुल जाएंगे लेकिन फिर से प्र यह बेस से क्या है जुड़े हुए है ठीक अब इसको आपने हिट दिया खुल टगड़ा हिट दि दिया तो क्या होगा यह अलग हो गया एक्स्ट्रेंड अलग हो गया और फिर दूसरा प्रेंड भी क्य होगे अलग हो गया ठीक है, लेकिन जब फिर से suitable condition देंगे, proper condition देंगे, तो फिर से इसमें convert हो जागे, इसमें convert हो सकता है, जब suitable condition देंगे, तो क्या देंगे, suitable condition, suitable condition मतलब, थोड़ा उसको ठंडा करेंगे, ठीक है, कुछ enzyme का treatment करेंगे, तो यह फिर से दोनों rejoin करके, यहां पर फिर से इसा बना लेगा, मतलब कि stability सो कर रहा है, इसका tenderness मना हुआ है, कि हम भाई stable रहेंगे, हम जूड़ना चाहेंगे, जूड़के रहेंगे हम, इस्टेबिलिटी को हम maintain करेंगे, यह unstable नहीं होना चाह रहा है, ठीक है, तो एक यह भी point है, इस point को आप लोग, लिख लीजे, कैसे लिखेंगे, इसको लिखने के लिए, मेरे प्यारे बच्चों, इसको लिखने के लिए, क्या करो, क्या करोगे, बोलो, इस point को लिखने के ल इटेड एक्स्ट्रा, ठीक, DNA is provided extra temperature, is provided extra, extra temperature, extra temperature, then, it's both the strands, इसके दोनों strands क्या होंगे, इस both of the strands, get separated, वो separate हो, क्या हो जाता है, separate हो जाता है, get separated, ठीक है, but, these strands, can join, again, when a suitable, suitable condition is provided, जब suitable condition provide करेंगे, तब क्या हो जाएगा, वो, फिर से rejoin कर जाएगा, तो यह क्या कर रहा है, this proof, this proofs the stability of DNA, more stability of DNA, this proofs the stability of DNA, यह क्या प्रूफ कर रहा है, यह क्या है, उसके stability के क्या प्रूफ कर रहा है, तो बोलों कि सार, ठीक है, DNA stable है, लेकिन यहां से, इससे कहा, इससे कहा यह proof मिल रहा है, कि RNA unstable है, भाई, सिंपल सी बात है, कि कोई आदमी बहुत बड़ा कोड़रपती बन गया, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि हम खाकपती हो गया, किसी कोड़रपती बन गया, दूसरा खाकपती तो नहीं होता, यह दूसरे के पास कुछ मनी जो रहेगा, उतना ही रहेगा उसके पास, मतलब कि यह कैसे कह सकते हैं, कि DNA ज्यादा stable हो गया, तो RNA unstable है, इस वाले पॉइंट से तो DNA के बारे में बताए, ठीक है, तो देखो, अब यहाँ पे, अब यहाँ पे आगे हैं, अब जर्ण के बात करते हैं, RNA के बात करते हैं, तो RNA में क्या होता है, RNA यह sensitive होता है, sensitive to high temperature यह high temperature पर क्या होता है? sensitive होता है and gets denature और यह denature हो जाता है denature मतलब कि अपना nature को छोड़के destroy हो जाएगा खत्म मामला हो जाएगा, समरे हो? यह RNA के साथ अब बता, अब क्या होगा? ऐसा होगा? और ऐसा होने के बाद RNA में कुछ ऐसा ऐसा राम कहानी है जैसे देखो, RNA के पास क्या है? RNA has uracil uracil, यह देख लो uracil, अब uracil में क्या होगा? यह तो बताया थे आपको क्या बताया थे? second second position, यह first position का nitrogen है यह third position nitrogen है अब fourth position में क्या होता है यहाँ, second and fourth position पर क्या प्रोजेंट है बत्चो? oxygen प्रोजेंट है uracil में तो यह oxygen भाई, पूरे ring से क्या करता है? यह electron को खीचता है electron को खीचता है electron को खीचता है, ज्यादा उसको reactive बना रहा है सामझे हो? ज्यादा रेक्टी बना रहा है यह uracil के structure में हमने इसा आपको बताया था uracil ठीक है? uracil के structure में इसा बताया गया था? बोलो कि यह बैसी साटिस्फाइट नहीं है सर यह अपने मन से जोड़ ले ना यह साटिस्फाइट नहीं हो, मानलो कि यह है ठीक है? तो uracil अब DNA में क्या होता है? यह uracil किसमें होता है? RNA में होता है, पहले बता चुका हूँ मैं आपको यह RNA पर जठ होता है, ठीक है? लेकिन DNA में क्या होता है? DNA में थाइमिन होता है बच्चो थाइमिन का क्या नाम है? एकदम uracil जैसा ही यह structure बस खाली पांच में पोजिशन पर क्या होगा? methyl group यह methyl group, ठीक है? यह double bond O अब देखो, बलग सर यह भी तो electron withdraw कर रहा है ring से withdraw तो कर रहा है, लेकिन यह CH3 क्या है? आप लोग जानते ने electron donating group है, प्लस I group chemistry पढ़े हो ना, वो electron supply कर दता है तो जो electron की deficiency हो रही थे, हो supply कर दिया, तो यह extra stability provide किया, तो यह किसमे होता है? यह thymine का structure है, thymine, आएम मिलता है किसमे? यह DNA मिलता है, कहां मिलता है? DNA में, तो uracil इसको ज़्यादा labile बना रहा है, RNA uracil, which makes it which makes it which makes it more labile, more labile, मतलब sensitive labile to degrade degradation के लिए ज़्यादा labile बना रहा है, degradation मतलब कि तूटरने के लिए, unstability provide करने के लिए, instability को कम करने के लिए, लेकिन uracil के ज़वपे, thymine आजा रहा है कहा है, DNA में, समर्यों, thymine आ जा रहा है तो thymine आ रहा है, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि thymine अब extra stability provide करेगा, समर्यों तो हम क्या लिखेंगे हम लिखेंगे वही चेज लिखेंगे जो लिखने के जरूरत होगे यह देखो अब क्या हो जाएगा DNA, DNA क्या है DNA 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 has thymine thymine at the place of uracil uracil के जगा पे क्या है, thymine है, समर्यों at the place of uracil uracil के जगा पे thymine present है, समर्यों तो यह क्या हो जाएगा it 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 provides provides extra stability extra to DNA extra to DNA अब एक और चीज़ क्या RNA में क्या बताया था RNA के पेंटोज सुगर में क्या बताया था बुच्च बोलो बोलो मेरे रत्नो पंच रत्नो बोलो तो यह हो गया यह फर्स्ट कारवन है, फर्स्ट कारवन पे A H और सेकंड कारवन पे क्या था ओ और H अज ह ह यह इस मतलब कि राइबोज सुगर जो कि RNA मिलता है राइबोज सुगर जो कि कहा मिलता है यह RNA में मिलता है मेरे प्वयरे बोलोज कहां मिलता है RNA सपल्द Méर मिलता है तो आर नहीं मिलता है तो यहां पर क्या देख enrollment than सेकन जार और क्हlehें को अ कर आतिनमें क्यार मिड्हाइए थे चाहन पर यहां फेल्ट है इजए यहांilt है और यहां एच यहां क्या हुगा average OH और यहाँ H और CH2 OH यह Dioxy Ribose सुगर है, यह कहाँ मिलता है? यह Dioxy Ribose सुगर होता है सुगर होता है, यह कहाँ मिलता है? It is found in DNA यह देखो, यह DNA मिलता है तो DNA मिलेगा, देखो Second position का OH, इसको जो है Second position का OH अब क्या बोलोगे? Second position का OH और third position तो third position का OH तो दोनों में है तो यह Dioxy Hydroxyl Group एक carbon पर ज्यादा होता तो ज्यादा reactive अगल बगल में भी ज्यादा है तो और reactivity सो कराएगा तो यहाँ तो देखो, आज पास में OH नहीं नहीं है तो यह stability प्रवाइट कर रहा है लेकिन यहाँ पर बहुत नजदीक में OH हो गया तो इसकी वज़ा से यह और ज्यादा reactive हो जाता है जबकि यहाँ पर एक OH नहीं है Second position पर तो इसके कम प्रिजन में यह कम reactive होता है मतलब कम active होता है मतलब ज्यादा stable है यह समरे हो तो क्या हो जाएगा OH गुरूप यह भी क्या होगा यह भी एक point हम लोगा बन रहा है DNA के favor में तो इसको भी हम लोग लिखी ही ले तो बहतर होगा क्या होगा ना चलो लिखो इसको कैसे लिखेंगे द्यान सेखना आराम से समले हो क्या है भाई कि presence of presence of 2OH 2OH मतलब second position पर OH 2OH या OH इसको क्या बोलेंगे या OH group at second carbon second carbon makes the RNA more reactive more reactive मतलब unstable यह unstable उसको बनाता है whereas जबकी जबकी क्या होगा whereas जबकी DNA whereas as DNA has no क्या no OH group at second carbon no AOH group as second carbon second carbon of pentose sugar इसको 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 क्या करता है इसको बनाता है तो यह भी यह इसको इसको कारण रहा है तो कूल मिला के हम क्या देख लिया कि DNA is more stable in comparison to RNA तो इसलिए DNA के दाविदारी तो अब बन जाती है पहला पॉइंट में replication प्रोटीन खारी, प्रोटीन खातम बच गया क्या लडाई में बच गया दो रेस से बाहर हो गया प्रोटीन पहले पॉइंट में replication वाले पॉइंट में समर्य हो अब बच गये दो RNA और DNA अब दूसरे पॉइंट में बिलकूल RNA धरासाई हो गया और हैं वहाई step you दमीटक को हुआ अधाय को यह 10 है इसकेंड पॉइंट को भूइन को užगझ्या जैए कि इनेटीग क्यों मेट्युंगम्ली के टूर्वुस्कों घुजरना चाहिए जैसे की इन्वार्मेंट इट्मोस्फेर चेंज हो तो आप और्गनीजम में भी चेंज आ जाए जिससे की एविलूशन पॉइंट वहीं से उसका इन्पॉर्टेंस बना रहे हैं समर्य हो चलो थर्ड पॉइंट क्या थर्ड पॉइंट है समर्य हो और जेनेटिक मेटरियल और जेनेटिक मेटरियल देखो जेनेटिक मेटरियल क्या शूड सो या शूड चेंज स्लोली शूड शूड चेंज स्लोली so that it can be so that it can perform perform essential role इन इवलूशन दिश्शे की इवलूशन में ये एसेंशियल रोल को क्या करें? परफॉर्म करें. ठीक है? क्यों? कि कि भाई जो जेरिटिक मेट्रियल होगा, उसको चेंज दिखाना पढ़ेगा. और चेंज कैसा? स्लोली. श्लो चेंज. कैसा? स्लो चेंज. फास चेंज दिख जहागा फिर इसलिए क्या हो नचीव the genetic material को slow change होना चीए है समरे हो तो slow change होना चीए मतलब क्या हुआ मतलब कि ओ एनोलूैंट वीड से ओं क्या होगा बहुत बढ़ियां से और्गनीज्स को सेट करता है जिस एन्वारेरमेंट में ऊरह रहा है औरगनीजम से फाइट करने ठेखां बसक्त 스कत से और तो नगे प्रिजन कर लेते हैं डीन ओर ने का कौन इस पर बेहर शूट करेगा तो देखिछे लो बेटर सूट करेगा आर एने जितने जितने ऑर्गनीजम में आर एने जीनेटिक मेटिरील का काम किया है उसमें बहुत फास्ट जेंज हो लाया है से एक यह एक in जो से दूसरा मूटन से पिर दूसरे म्यू टेन्ट से तिसरे म्यू टेन्ट से चौथा आयसा ऐसमत्रै मन्हाँ की फास का चेंज लाया है अभी देखालो एट प्रिजन्ट जो कोरोना चल रहा है तो इसमें देख्लो यह क्या वेड का लाहर आ रहा है वैब आ पतरना को प्या जा रहा है तो बोलो तो इसमें तो सर कोरोना बेटरली एडप्ट कर रहा है चेंजिंग ए't text में अरे बच्चो एटमोस्वेर भी चेंज कहां कर रहा है इसे बात करेंगे इसमें लगभग एटमोस्वेर कॉंस्टेंट ही रहा है बोले सर यह जो आता है बारिस कभी ठंड कभी वो तो नॉर्मल सीजनल उतनल चेंज हो गया एक ड्रस्टिक चेंज पूरे ग्लोब में बात बोले हैं कि असे पने खाली वारती को तांड करने के लिए अर्थ को अभीी अर्थ पूरा अंदर से ठंडा नहीं हुआ है तो पिल रहा हूं पर तो वहां पर यह क्या कर रहा है यह क्या कर रहा है यह पकर genetic material RNA का बना हुआ है अब देखना ये जितना जल्दी आया था उतना ही जल्दी जाएगा भी extinct भी कर जाएगा खतम हो जाएगा समझे हो जैसे एक variant का wave आ रहा है फिर वो खतम हो जा रहा है फिर दूसरा variant आ रहा है तो ऐसा नहीं कि variant का change चल जाएगा ऐसा नहीं है कि change चलेगा इसी virus के लिए वो mutation वो change RNA के वज़े से जल्दी जल्दी change ला रहा है उसी virus के लिए खतरनाक हो जाएगा वो एक दिन virus ही खतम हो जाएगा समझे हो तो जिस organism का genetic material RNA है वो बहुत जल्दी change सो करता है और change सो करना उसकी drawback में आ जाता है और drawback में आ जाएगा तो extinct कर जाएगा वो खतम फिर हो जाएगा समझे हो वो challenge उसको ये feel करना पड़ता है ये experience करना पड़ता है तो क्या लिखेंगे the organism argument क्या इसका देंगे the organism the organism खास करके viruses थेक viruses वाइरसेश और गनीजम में नहीं आता है याद रखना यह मतलब और गनीजम बोलने का मतलब common term है याद रखना वाइरस लिविंग में नहीं आता है तो सम और गनीजम वाइरसेश आब RNA RNA and some organism some organism viruses have RNA and they show rapid changes fast mutation fast mutation this is a mutant mutant variety mutant एक वाण सा mutant आया fast mutation mutation they show rapid changes fast mutation सम और गनीजम वारेसेश have RNA and they show rapid changes fast mutation fast mutation को क्या करता है बच्चों so करता है जब fast mutation को so करेगा तब क्या होगा fast mutation ठीक है fast mutation and this become a threat for that organism threat for that ये उस organism के लिए एक डर बन जाता है that organism ठीक है ये उसर्वाइब करेगा कि नहीं करेगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि RNA जो होता है वो बहुत ही तेज म्यूटेशन सो करवाता है तो RNA को हम genetic material अब नहीं कर सकते अब यहाँ प्रूफ हो गया कि DNA ही genetic material होगा तो DNA क्या है सभी तीन पॉइंट पे सूपिरियर हो गया RNA से अब फॉर्थ पॉइंट देखो फॉर्थ पॉइंट क्या है फॉर्थ पॉइंट यह है कि ए genetic material ठीक should follow the mandalian inheritance mandalian inheritance में उसको क्या होना चाहिए फिट बैठना चाहिए समँरे हो जैसे होता था ना कि एक DNA है यह capital T small t अलग-अलग हो जा रहा है यह यह इस तरीके से इस mandalian inheritance में क्या होना चाहिए उसको फिट बैठना चाहिए तो देखो फोर्स पॉइंट क्या जाएगा फोर्स पॉइंट आ जाएगा ए जनेटीक मेटेरियल should hollow the mandalian mandalian inheritance ठेक DNA do this properly DNA does this properly DNA इसको properly perform करता है RNA को सवाल ही नहीं होता है क्यों क्यों भाई DNA permanent structure के form में क्रोमोजोम में होता है और Sutton and Bavary नहीं क्या कहा था Sutton and Bavary वो प्रूफ कर दिये थे कि mandalian factor कुछ नहीं है बलकि वो DNA ही है जो कि क्रोमोजोम के अंदर है ठेक है बाद वो बोला था कि क्रोमोजोम के अंदर होता है DNA के बार में नहीं बता है था कि DNA ही एक्चुली है बाद के सांट के बोला कि क्रोमोजोम के अंदर तो है लेकिन वो कौन चीज है वो DNA है उसके अंदर में DNA इधा में stability के साथ fix रहता है को रोम जो में coiled होके जो निकोली जम का आप लोगो के इस्टक्र बताया गया ठीक RNA वैसा नहीं होता वहां समझ गया इसका मतलब कि DNA वहां भी फिट बैठ रहा है RNA फिट नहीं बैठ तो अब undoubtedly हम कर सकते हैं कि DNA is superior than RNA and it behaves like it has means it's इसको क्या हो लेंगे यह बहुत strong मतलब की हो गया proof इसका DNA genetic material हमारे पास है तो इस आल इस आल इसकुशंस प्रूब शुपरिटी शुपरिटी अफ बने ओर रने इस जेनिटिक मेट्रियल हमें उसके उपर में यह सुपरिटी को क्या कर रहा है फॉलो कर रहा है तो अब क्या होगा अब आर इने ओ भी बेचारा scientist को कहने लगा कि sir मेरे को कुस्तोरी कोगनी संदो हमें क्या खिर बोलते हो हम बिना काम क्या क्या scientist को कहने है काम बिना काम के तो नहीं हो तो DNA को तो आपने medal दे दिया हमें क्या medal मिल रहा है यह आर इने का question था आर ने कोई जानवर है क्या से आर ने कोई आदमी है क्या से पूछता है मालो ऐसा mind में आ सकता है question बिलकुल आ सकता है जब आ सकता है तो क्या होगा तो बोला गया DNA के बारे में कहा scientist होने कि DNA is better a storage of देखना a storage a storage पर यह अनलाइन करो है storage of genetic information genetic information का एक बहुत बढ़िया क्या है storage होता है कौन DNA RNA क्या होता है RNA is better better for transmission transmission of genetic information genetic information को transmit करने के लिए यह बहुत बढ़िया है दोनों को मेडल मिल गया कि और DNA genetic material बन गया क्योंकि जो genetic information को यह store करके रखता है कौन DNA कि सब्सक्राइब आरे ने क्या करता है उसी information को जो DNA में store है ठीक ना उसी information को आगे convey करता है और characteristic का expression देता है मतलब characteristic बनाने में help करता है ठीक है मतलब DNA direct characteristic का expression नहीं देता RNA के मध्यम से हो काम करता है और ने के help से काम करता है बता है समझ में चलो ठीक है तो is better for transmission of genetic information यह genetic information के लिए better transmission का काम करे गा ठीक है आएसा यह दी होगा आप चलो आप बात करते हैं DNA replication के ठीक है किसकी बात करता है DNA replication replication के DNA replication क्या होता है replication of DNA replication of DNA क्या होता भाही replication मतलब DNA का DNA में capability एक होती है अपना खुद copy बना लेना ठीक है self copy बना सकता है जिसे कि अगले generation में एक कोपी भेज़ दे ठीक है तो इसी को बोलता है replication तो क्या हो जागा the process the process in which dnmx its own replica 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 मतलब copy ठीक है own copy खुद से by itself ठीक is known as replication खुद से जो त्यार करें क्या जो खुद से अपना replica त्यार करें copy त्यार करें is known as replication अब DNA हुआ कि अब DNA हुआ यह DNA क्या हो जाएगा कि एक copy त्यार किया अब दूसरा क्या हुआ कि ऐसे त्यार किया कि तो यह DNA देखो दो copy त्यार कर लिया इसी process को यहां से यहां तक का जो process हुआ इसी को हम बोलते हैं replication क्या बोलेंगे replication it is known as replication यह replication है पता है समझ में अब कहते हैं डिस्कवरी किस ने किया इट वाट्सन एंड क्रीक जिन्होंने model दिया था इसका बाई वाट्सन एंड क्रीक वाट्सन और वाट्सन क्रीक ने दिया था वाट्सन क्रीक क्या देंगे भाई replication और यह बोले कि replication is semi conservative nature क्या होता है DNA का replication जो होता है semi conservative nature का होता है replication of DNA replication of DNA is कैसे नेचर का होगा replication replication semi conservative nature का ठीक है is semi कंजर्वेटिव in nature नेचर से semi conservative होता है replication of DNA is semi conservative in nature की मतलब कि semi conservative का मतलब क्या हुआ semi conservative का मतलब हुआ कि अब ईसे करें कि मतलब यह 2 ऐस्टेंड में से यह जो DNA का replika तोयार हुआ इस replika मेए एक पारेंट का होगा इसमें भी एक पारेंट का होगा और डाउटर स्टेंड एक होगा इसी को बोलते हैं कि आगला जैनेशन का डी एने में जो होता है एक पैरेंड की एक कॉपी इसमें कंजर हुआ है और अभी आधा कंजर हुआ है हुआ है क्योंकि फिप्टी परसें यह फिप्टी परसें यहां पर गया तो इसी को बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव नियसर ठीक मतलब इसको कि समझने के लिए ऐसे समझें कैसा समझना है भाई अप्र अब सेमिकंधरेटिर नेचर को कुछ ऐसे समझते हैं और ध्यान से लेको मुई हमने बनाया के डिने को ठीक है अब दखो लुक्त क्या मि má अब यह री डिकसंद किया नो रीप्ली केशन करने के बाद यह देखो, मतलब इसमें हम देखते हैं कि यह जो हुआ, एक parent strand है यह, यह parent वाला, parent strand, यह strand, दोनों देखते, parent strand चला गए, और यह क्या बना, यह doubter strand है, यह doubter strand है, मतलब जो नाया बना, doubter strand, और यह भी क्या बन गया, यह क्या बना, doubter strand बन गया, doubter strand मतलब, newly formed strand, newly formed strand, strand, समारे हो, newly formed strand, doubter strand बोलता है, तो इसकी, इसी को बोलता है, semi conservative, replication जो हुआ, यह जो हुआ, semi conservative nature of replication, इसा लिखेंगे, semi conservative nature of DNA replication, DNA के replication का, यह semi conservative nature है, मेरे प्यारे बच्चो, replication का semi conservative nature हो गया, ठीक है, अब देखो, अब किसने प्रूफ किया, experimental प्रूफ किसने दिया, कि DNA replication of DNA, semi conservative nature, तो यह मेसेलसन और एस्टॉल, दो scientist है, उन्होंने इसका क्या किया, scientific प्रूफ दिया, तो लिखे लेंगे, मेसेलसन और एस्टॉल, मेसेलसन, मेसेलसन और एस्टॉल, proved, the semi conservative, इसके बारे में, the semi conservative nature of DNA, DNA replication, इन्होंने प्रूफ किया, कैसे, experiment का नाम किया था, name of experiment, experiment का क्या नाम बोलो, experiment density gradient, क्या बोलते हैं उसको, density gradient, gradient experiment, density gradient experiment, उनके experiment का था, नाम था, क्या किया इन्होंने भई, इन्होंने किया, कि इस रेकिया को लाई, बेक्ट्रिया ले लिया, इस रेकिया को लाई, एले लिया, इस रेकिया को लाई बेक्ट्रिया लिया, इको लाई, अब रहा हो, अब इको लाई को, एन्फिप्टिन मेडिया में ग्रो कराया, इसका देखोए, डियन है, इको लाई किसमें कराया, एन्फिप्टिन मेडिया में ग्रो कराया, तो एन्फिप्टिन मेडिया मतलब क्या हो जाएगा, कौन से medium था वो medium था NH4Cl NH4Cl का solution था उसमें grow करा है यह n जो था level था 15 atomic mass से इसका atom था 15 था तो n15 हो गया इसी को बोलते है n15 medium इसी NH4Cl के solution को क्या बोलते है n15 medium मतलब कि NH4Cl जिसमें nitrogen 15 atomic mass वाला present हो विप्टीन के बलता है । अब अब अइसा करने के बाद इसके DNA को निकाल आप तो अब बताओ क्या होगा ये DNA क्या होगा DNA के दोनों ये हैं estrand क्योंकि एंवेप्टीन नाइट्रोजन क्या होगा डीने का पांट होता है natogen is base का तो डीने में N15 चला जाएगा, N15 यहाँ चला गया, और N15 यहाँ चला गया, NH4CL से निकल के, NH4CL का यह 15 लेबलिंग वाला जो है, यह N15 का सोर्स बनता है, इसी सोर्स से N15 निकल के वहाँ जाके इनकर्प्रेट होता है, सब्सक्राइब हो, लग जाता है वहाँ, सब्सक्राइब हो, तो इसको क्या करेंगे, अब इस बैटरिया को क्या कराये गया, सेंट्रिफ्यूग कराये गया, क्या कराये गया, सेंट्रिफ्यूग कराया, सीजियम कोलराइड के सोलूशन में, इन सीजियम कोलराइड सोलूशन, ठेक, सीजियम कोलराइड के सलूशन में सेंट्री फ्यूगेशन घिरनी से घर नचाना सेंट्री फ्यूग कराया क्या कराया सेंट्री फ्यूग कराया जब सेंट्री फ्यूग कराया तो ओ जो डेंसिटी मिला इसमें ओ डेंसिटी सबसे हैवी वाला मिला और वो क्या हुआ, वो DNA जाके यहाँ पर देखो बैठा, यह वाला DNA, यह DNA इस लेवल पर जाके बैठा गया, अब बैठा, आईए क्या है, यही DNA है यह वाला, समझ गया, अब यह बैटरी अब 20 मिनट में क्या हो जाता है, एक से 2000 डिवाइड करके, एक से दो से हो जागा 20 में, तो 20 मिनट के बात देखते हैं कहानी, ठीक ना, अब उसको निकालके, एक फ्रेश मेडियो में डला गया, एन 15 वाले को, निकालके किसमें डला गया, फ्रेश मेडियो में डला गया, तो n 15 बैक्ट्रियम, सम n कूझ, कुच का तो यह कर ली आपने, डेंसिटी चेक करने क अब कुछ सम एन 15 एन 15 से लेवल जो बैक्टरिया था क्योंकि एन 15 इसको कल्चर कर रहा है आप इसे से इसका डिया निकाल कर देख रहा है तो सम एन 15 बैक्टरिया वेर ग्रिव उसको ग्रो कराए गया ग्रिव इन नॉर्मल नस4 चल तो नॉर्मल नस4 चल को एन 14 क्योंकि नॉर्मल मास 14 होता है नाइट्रोजन का तो एन 14 मेडियम नॉर्मल एनस4 मेडियम ठीक है आफ्टर 20 मिनट 20 मिनट के बाद क्या देख रहा है कि आफटर-20-निनक जो क्यों को ट्वंटी मिनट इस बेक्रिया का डिवीजन टइम होता है दिवाइदिंग टइम एक से दो बन जाता है डिवाइडिंग टाइम है छाफिजन टैम ब ply में यह इक से यह दाइँ हो यह एक से डो हो दियान से एक सेraft 60, कितने मिनिट में टॉंटी मिनिट में 20 मिनिट से जास्ट डबल हो जाता है तो 20 मिनिट डबल होगा तो इसमें क्या पड़ा हुऊ था तो न 15 , N 15 पड़ा हुआ था इसमें देखो यह वाला DNA इस पड़ा हुआ था तो इसमें DNA का double copy तयार होगा इसको देखा गया अब इसको अब्जर्ब किया गया देखलो ध्यान से समझ दे की जरूरत है क्या भाई इसको देखा गया इनको इसको सेपरेट किया क्या किया सेपरेट किया इस देनको सेपरेट किया तो सेपरेट करने के बाद क्या देखते हैं यहां बना दे रहा है सेपरेट करने के बाद अब इसको डाला गया टेस्टीव में ठेस्टीव में डालने के बाद यह देखलो पहले वाला जो N15 पूरा वाला था N15 पूरा एक दम फर्स्ट लियर को ऐसे पकड़ी हुए था ऐसे पकड़ा था तो यह क्या था पहले वाले एक्सपरिमेंट में N15 और यह भी N15 था अब जो हुआ अब तो यह hybrid DNA त्यार हो गया न hybrid यह पूरा N15 नहीं है एक N15 वाला है इसका और एक क्या है N14 वाला है यह भी क्या है N15 वाला और एक क्या है N14 वाला तब तो hybrid DNA त्यार हो गया तो इसको बोलते हैं hybrid DNA क्या बोलते हैं इसको hybrid DNA बोलेंगे ठिक है तो hybrid DNA को जब इसमें डाला गया देखो इस hybrid DNA को यहां पे डाला गया तो इसका लेवल जो था इतना नीचे नहीं यह बीच में आके अटक गया बीच में उस solution में CGM collide के solution में CGM collide के solution में यहां पे आया यह इसका मतलब कि इसके compression में हलका था तब तो उपर आया समर हो तब तो उपर आया तो इस तरीके से मतलब यह वाला चीज यहाँ पर देखा जा रहा है इसका मतलब कि यह जो था N15 था आ यहाँ पर हमने क्या रखा है यहाँ पर hybrid DNA को रखा है hybrid DNA को रखा है तो hybrid DNA तो भाई एक स्ट्रेंड क्या होगा N15 हो जाएगा और यह के N14 होगा तो जाईर सी बात है भाई 15 15 यहाँ पर 30 हो जा रहा है अब 15 और 14 29 हो रहा है तो तो हलका होगा तो थोड़ा उपर चला गया ठीक और जब complete N14 को मालनो कि N15 का हम कल्चर नहीं दिये थे प्योर N14 में ही बेट विया पला है N15 को हम दिये ही नहीं तो N14 वाले में क्या होगा N14 वाले में उसका जो density होगा वो क्या होगा यह N14 यह भी N14 आई इसको यह दिटेस्टी में रखते हैं CGM कोलाइड के solution में तो यह तो सबसे उपर होगा यह सबसे हलका यह होगा देखो सबसे उपर आगे सबसे उपर तो सबसे भारी सबसे नीचे सबसे हलका सबसे उपर तो बीच वाला क्या हुआ बीच में हाइब्रीड वाला बीच में आगे तो हाइब्रीड मतलब क्या hybrid का मतलब हुआ जो पूरी तरीके से N15, N15 भी नहीं है और जो पूरी तरीके से N14, N14 भी नहीं है इसका मतलब कि इसमें N15, N14 दोनों पार्ट है मतलब क्या हुआ? मतलब हुआ कि पहले वाले generation से पहले वाले generation क्या था? अब समझो फिफ्टीन टाइप का अपने ओन टाइप का 50 परसेंट आप पैरेंटेल टाइप का 50 परसेंट कैसे देखो अब आगे चलते हैं देखलो कि इसी को बोलते हैं क्या कि सेमी कि कंजर्वेटिव नेचर ठीक है कि देखो इस फिगर को यह दी बनाए अच्छे से बनाए जाए तो कुछ ऐसा होगा कि शुरू में आपका क्या था कि एन फिप्टिन फिप्टिन था क्योंकि उसी मेडिय में आप आपने पाला था इसको अब आगे के 20 मिनट्स में क्या हुआ 20 मिनट्स में एक से दो हो जाते हैं तो एक एन फिप्टिन का आ गया और एक क्या गया कि देखो कि एक आ गया कि एन फिप्टिन का कि अरे यहां कि इसे बनाते हैं दो कलर का बनाते हैं तो मजा आता दिखता साफ एक दम यह देखो अब यहां पर क्या है यह एक एन फोर्टिन है आए एन यह एन फिप्टिन है एन फोर्टिन है एन फिप्टिन और एन फोर्टिन यह फर्स्ट जेनरेशन हुआ अब इसके बाद सेकंड जेनरेशन आएगा तो यह भी दो दो बनाएगा यह भी क्या बनाएगा दो बनाएगा अब दो दो बनाएगा तो क्या हो जाएगा अब देखो यह अपने इस्टेंड पे यह नया वाला नया वाला अपने इस्टेंड पे दूसरा बनाएगा और पुराना वाल अपने स्टेंड पे एक नया बना लेगा तो पुराना वाल अपने स्टेंड पे एक नया बना लिया पुराना वाल क्या करेगा एक नया बनाएगा क्योंकि ये तो पुराना वाला है आज अब दूसरा बनेगा इसका कम्प्लिमेंट्री तो नया वाला ही होगा तो इसमें देखुल क्या है अब क्या आया अब आया N14 N14 आये किसमे N15 और N14 यहां भी वही बात होगी अब देखो N15 और N14 और यहां पर कम्प्लिट N14 N14 अगला 20 मिन तब ए 40 मिनिट हुआ है, क्याकि 20 मिनिट में ही एक से दो होते हैं, तो एक से दो 20 मिनिट में, फिर एक से दो अगला 20 मिनिट में, समर्य हो, तो आप क्या देख रहा है, कि ये पार्ट जो है, ये दो पार्ट जो हुआ, ये दो पार्ट ये कजर्म रह जा रहा है, और बाकी दो जो है सो नया, next, second generation में 50% इदम new DNA हो गया, अब 50% old DNA हो गया, ठीक है, तो second generation में क्या हो जाएगा, second generation, 50%, 50% old DNA, आप 50% new, new DNA बना, ठीक है, तो धिस अल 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 इसा, ठीक है, now I am going to close my class thank you for today ओके, और next class में हम अगली class में आपको फीव दिखेंगे तब तक आप वेट कीजिए thank you, ओके